लगभग सात दिन पहले गोसलपुर थाना क्षेत्र से लापता हुए युवक का कंकाल पुलिस को जंगल से प्राप्त हुआ है, जिसके बाद मृतक के कपड़ों से उसकी पहचान की गई। मृतक युवक का नाम राहुल है, जो लगभग एक सप्ताह पहले अचानक लापता हो गया था। बताया जाता है कि राहुल के लापता होते ही अपहरणकर्ताओं ने राहुल के पिता को फोन किया था और उनसे फिरौती के लिए पंद्रह लाख रुपए की रकम मांगी थी। राहुल के पिता ने इसकी शिकायत गोसलपुर थाने में दर्ज कराई थी, जहां घटना के एक सप्ताह बाद राहुल का कंकाल पुलिस के हाथ आया। वहीं मृतक के परिजन ने बताया कि पुलिस को बकरी चराने वाले एक युवक ने बताया था कि धरमपुरा के जंगलों में एक कंकाल मिला है और कंकाल के कपड़ों से इस बात की जानकारी प्राप्त हुई कि वह कंकाल राहुल का है। वहीं पुलिस कंकाल लेकर जबलपुर मेडिकल कॉलेज पहुंच गई है। बता दें कि राहुल गोसलपुर थाना अंतर्गत शांति नगर क्षेत्र में रहता था, जो लगभग एक सप्ताह पहले अचानक लापता हो गया था।
बुधवार को सात बजे गोल हुआ है और अभी तक कुछ कोई सुराग नहीं।
हाँ।
ऐसा तो हम जाके ढूंढ लेते कि भाई बॉडी मिली है, अस्थियाँ मिली हमको, तो
वो भी किसी और के द्वारा बताया गया।
वो भी किसी और के द्वारा।
कोई बकरी चराने वाला था।
बकरी चराने वाला वहीं धर्मपुरा गांव का था, पाँच सौ से सात सौ मीटर की दूरी पर, पुलिस के पीछे, मतलब थाना के पीछे अपने।
क्या? क्या नाम?
अब पुलिस ने प्रयास किया तो मेरे को तो नहीं बताया, मैंने तो देखा बस है कि पुलिस निकल रही, आ रही, देख रही, जा रही है। आम बात हो गई, तीन चार घटनाएं हो गई अभी।
Bureau report, team Pal Pal India.